गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? जैसा कि ट्रिग्नोमेट्री के काफ़ी कुछ पार्ट्स हम लोग पढ़ चुके हैं और काफ़ी कुछ कॉन्सेप्ट जान चुके हैं, लेकिन अभी तक मैंने ट्रिग्नोमेट्री में आपको एक चीज़ नहीं बताई है जो कि आज की क्लास में बताऊंगा, ठीक है? कि ट्रिग्नोमेट्री में कभी-कभी कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि आप क्वेश्चन में बिना फॉर्मूले की हेल्प से वैल्यू पुट करके उसका आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है? अब वैल्यू कैसे पुट करना है, वैल्यू पुट करना ही मैं इस आपको सेशन में सिखाऊंगा, ठीक है? क्या होता है कि यहाँ पे आपको, जैसा कि मैंने आपको पहले चार्ट बनवाया था, ठीक है, ज़ीरो डिग्री टू नाइन्टी डिग्री तक का, साइन से लेकर कॉसेक तक का, ठीक है, वो चार्ट आपको याद होगा, ठीक है। उसमें मैंने वैल्यूज़ लिखवाई थी। अब उन्हीं वैल्यूज़ अपने मन से पुट करनी है तो एक बात का और ख्याल रखना है आपको, क्या कि वैल्यूज़ हमेशा आपको ऐसी पुट करनी है जिससे कि क्वेश्चन आसान हो, क्वेश्चन मुश्किल ना हो। भाई कोई काम अगर मुझे अपने मन से करना है तो मैं ऐसा काम करूँगा जिससे कि चीज़ें मेरे लिए, मेरा रास्ता थोड़ा आसान हो जाए, कि मैं ऐसा काम करूँगा जिससे मेरा मुश्किल रास्ता थोड़ा मुश्किल हो जाए, ऐसा काम तो करूँगा नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको वही चीज़ सिखाने जा रहा हूँ, ठीक है। आइए शुरू करते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आपका क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है, और क्वेश्चन में आपके पूरे क्वेश्चन में साइन और कॉस दिख रहा है। क्या दिख रहा है? साइन और कॉस, ठीक है। तो कभी भी अगर क्वेश्चन में साइन और कॉस दिख रहा है तो सबसे पहले हम लोग प्रीफर क्या करेंगे, ये जो साइन थीटा और कॉस थीटा है इसमें थीटा की वैल्यू क्या प्रीफर करेंगे, ज़ीरो डिग्री। अगर ज़ीरो डिग्री से हमारा काम बन गया तो अच्छी बात है, अगर नहीं बनता है तो नाइन्टी डिग्री पुट करेंगे। अच्छा, अब कुछ लोगों का ये सोचना है कि मान लीजिए ज़ीरो डिग्री से भी काम ना बने, नाइन्टी डिग्री से भी काम ना बने, तो ऐसा नहीं कि रुक जाएंगे हम लोग, ठीक है। अगर ज़ीरो और नाइन्टी से काम नहीं बनता है तो फिर हम लोग क्या पुट करेंगे, फोर्टी फाइव पुट करेंगे, थर्टी पुट करेंगे, सिक्सटी पुट करेंगे। बात समझ में आ रही है? मतलब इसको प्रीफर करना है, क्लियर है, ठीक है। जैसे आपको कहीं घूमने जाना है तो आप पहले वो चीज़ प्रीफर करते हैं, घूमने के लिए वो चीज़ प्रीफर करते हैं जो कि आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है, ठीक है। उसके बाद आप कहीं दूसरी जगह जाना प्रेफर करते हैं, ठीक है, जो सेकंड प्लेस पर रहेगा वहाँ जाना प्रेफर करेंगे, ठीक है। तो वही चीज़ मैं कह रहा हूँ कि अगर साइन थीटा और कॉस थीटा है तो सबसे पहले आप प्रीफर किसको करेंगे, ज़ीरो को। ज़ीरो से काम बनता है तो अच्छी बात है, नहीं तो नाइन्टी को, ठीक है। और ज़ीरो नाइन्टी से भी काम नहीं बनता है तो फोर्टी फाइव, थर्टी, सिक्सटी कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह मान लीजिए टेन और कॉट है, तब आप किसको प्रीफर करेंगे, फोर्टी फाइव को और या फिर वन थर्टी फाइव को। अगर फोर्टी फाइव और वन थर्टी फाइव से काम।
इनफाइनाइट होता है और कॉट ज़ीरो भी क्या होता है, इनफाइनाइट, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि क्वेश्चन को हमें कभी इनफाइनाइट की तरफ नहीं ले जाना है, ठीक है। तो इनफाइनाइट की तरफ क्वेश्चन जाने से हमको क्या करना है, बचाना है, ठीक है। इसीलिए टेन और कॉट में हम किसको प्रीफर करेंगे, 45 और 135। 45 135 से अगर काम नहीं बनता तो 30 और 60 भी पुट कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह सेक थीटा और कॉसेक थीटा की वैल्यू अगर पुट कर क्वेश्चन में दिया गया तब हम किसको प्रीफर करेंगे, 45 को प्रीफर करेंगे। बात समझ में आ रही है, ठीक है। अगर 45 पे काम नहीं बनता है तो यहाँ पे भी 30 और 60 को फिर प्रेफर करेंगे, 0 90 को जल्दी पुट करने की कोशिश नहीं करेंगे, ठीक है। अब कुछ लोग के मन में ये उठ रहा होगा क्वेश्चन कि मान लीजिए क्वेश्चन में साइन भी है, कॉस भी है, टेन भी है, कॉट भी है, सेक भी है, कॉसेक भी है, सारे trignometric function है, तो उस समय जो सबसे सेफ वैल्यू होती है वो 45 होती है। क्या होती है, 45, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखिएगा। क्या पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि अगर क्वेश्चन में साइन और कॉस है तो प्रीफर किसको करेंगे, 0 90 को, ठीक है। टेन कॉट है तो 45 या 135 को, सेक कॉसेक है तो 45 को, ठीक है। बात समझ में आ रही है। और ये सब काम कब करते हैं, जब ऑप्शन में एंगल ना दिया गया है, ठीक है। एंगल ना दिया गया इसका मतलब क्या कि एंगल की जगह थीटा दिया गया, अल्फा दिया गया है, बीटा दिया गया, ऐसा कुछ दिया गया है, ठीक है। उसके अलावा वैल्यू पुट करते समय हम लोग, हमने आपको एक ट्रिपलेट नंबर के बारे में बताया था, ठीक है। तो ट्रिपलेट नंबर के हेल्प से भी हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग को ये लगता है कि केवल थीटा की value 0, 90, 45, 135 put करके ही हम अपना काम बना सकते हैं, नहीं, ठीक है। यहाँ पे जो हम अपना काम बना सकते हैं वो थीटा की वैल्यू ट्रिपलेट नंबर के फॉर्म में भी पुट करके काम बना सकते हैं, ठीक है। ट्रिपलेट नंबर आपको याद ही है, 3 4 5, 5 12 13, 7 24 25, 8 15 17, 20 21 29, ठीक है। ये कैसे पुट होंगी ये सब मैं आगे चल के आपको कंडीशन दी रहती है। जैसे मान लीजिए आपको कभी किसी क्वेश्चन में कंडीशन दी है, क्या दी है, sine square alpha plus sine square beta is equal to two, ठीक है। तो बेटा ये क्वेश्चन, ये जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन का मान आ रहा है 2, ठीक है। तो इस इक्वेशन की वैल्यू 2 तभी आ सकती है जबकि मैं अल्फा की वैल्यू यहाँ 90 पुट करूँ, बीटा की वैल्यू भी क्या पुट करूँ, 90, अपने मन से पुट कर रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि आपको पता है साइन 91 होता है और साइन 91 होता है, तो 1 प्लस 1 क्या आ गया 2। तो आप देख रहे हैं कि अल्फा और बीटा 90 पुट करने पे हमारा L H S R H S के क्या हो गया बराबर। इसका मतलब इस इस इक्वेशन के लिए हमारा अल्फा बीटा 90 प्रीफर कर रहा है, क्लियर है, ठीक है। इसी तरह अगला देखिए, कह रहा है कि cos square alpha plus cos, ये सब कॉन्सेप्ट अभी चल रहा है, अभी क्वेश्चन नहीं चल रहा है, ठीक है। इसी तरह कह रहा है cos square alpha plus cos square beta is equal to two कह रहा है। तो यहाँ पे भी अब मुझे टू लाना है तो मैं अल्फा को क्या पुट करूँगा, ज़ीरो, बीटा को भी ज़ीरो, क्योंकि मुझे पता है कॉस ज़ीरो भी वन होता है, कॉस ज़ीरो वन होता है, वन वन क्या हो गया टू।
ठीक है, ये सब आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये सारी चीज़ें पता है, बस मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इसी तरह sine square alpha plus cos square beta is equal to two दिया गया है तो अल्फा को 90 पुट कर दीजिए, बीटा को ज़ीरो, क्योंकि साइन 91 होता है, कॉस ज़ीरो भी क्या होता है वन, तो वन वन क्या हो गया टू। इसी तरह कभी किसी क्वेश्चन में कंडीशन दी है sine alpha plus sine beta is equal to two, तो यहाँ पे अल्फा 90 होगा, बीटा भी क्या होगा 90, क्योंकि वन वन क्या हो गया टू, ठीक है। इसी तरह किसी क्वेश्चन में कंडीशन दी cos alpha plus cos beta is equal to, तो अल्फा भी जीरो रखेंगे, बीटा भी क्या रखेंगे जीरो, क्योंकि कॉस जीरो भी वन होता है और यहाँ भी वन, तो वन वन क्या हो गया टू, ठीक है। इसी तरह किसी क्वेश्चन में अगर कंडीशन दी sine alpha plus cos beta is equal to two, ठीक है, तो यहाँ अल्फा को नाइन्टी पुट कर दीजिए, बीटा को ज़ीरो, ठीक है, तो क्या आ गया वन वन टू हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको रटनी नहीं है, ये सारी चीज़ें आपको पता होती, बस मैंने एक बार आपको बता दी है, ठीक है। कभी भी किसी क्वेश्चन में ऐसी कंडीशन आपको दिखे तो आप इस तरह से पुट करके अपना काम चला सकते हैं। क्लियर है, ठीक है। आइए plus sine square beta is equal to two, ये कंडीशन दी गई है आप, आपको, ठीक है। आपसे कह रहा है cos alpha plus cos beta plus tan alpha plus beta की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को अगर मैं किसी और तरीके से करता हूँ तो थोड़ी मुश्किल हो जाएगी, लेकिन अगर मैं वैल्यू पुटिंग मेथड से करता हूँ तो क्वेश्चन आसान हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए मैं क्या करूँगा यहाँ पे, ये जो यहाँ पे कंडीशन दी है, ये वाली कंडीशन, ठीक है, तो यहाँ पे मैं अल्फ़ा बीटा की वैल्यू ऐसी रखूँगा कि जहाँ जिस पे ये क्या आ जाए टू आ जाए। तो आपको पता है कि ये टू कब आ सकता है, जबकि यहाँ पे अल्फ़ा की वैल्यू भी क्या हो जाए नाइन्टी और बीटा की वैल्यू भी क्या हो जाए नाइन्टी, ठीक है, क्योंकि साइन नाइन्टी वन होता है और साइन नाइन्टी वन होता है तो वन वन क्या हो गया टू। तो आप देख रहे हैं कि अल्फ़ा और बीटा नाइन्टी पे ये इक्वेशन हमारी क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है। इसका मतलब अगर मैं यहाँ पे अल्फ़ा बीटा नाइन्टी रख सकता हूँ तो इस क्वेश्चन में जो पूछा गया वहाँ पे भी अल्फ़ा बीटा की वैल्यू क्या रख सकता हूँ नाइन्टी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अल्फ़ा की जगह नाइन्टी रख दिया, बीटा की जगह भी नाइन्टी, तो ये कॉस नाइन्टी, ये भी कॉस नाइन्टी, ये नाइन्टी प्लस नाइन्टी वन एट्टी। आपको पता है कॉस नाइन्टी ज़ीरो होता है, कॉस नाइन्टी ज़ीरो और टेन वन एट्टी मतलब टेन ज़ीरो और टेन ज़ीरो वन होता है, इसलिए टेन वन एट्टी भी क्या होगा ज़ीरो, तो आंसर क्या होगा ज़ीरो। तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ गया ज़ीरो। तो आप देख रहे हैं कितने आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन देखिए, sine square alpha plus cos square beta is equal to two, ठीक है। तो अब यहाँ पे टू हमें लाना है, तो यहाँ टू कब कब आ सकता है, जबकि अल्फा भी नाइन्टी और बीटा भी क्या हो ज़ीरो हो, ठीक है। तो इस बार जो क्वेश्चन में पूछा गया वहाँ पे मैं अल्फा नाइन्टी पुट करूँगा, बीटा ज़ीरो। क्या करना है आपको, करना कुछ नहीं है, आपको बस इतना काम करना है कि जो भी क्वेश्चन दिया रहे वहाँ पे अल्फा बीटा की वैल्यू पुट करके, क्योंकि मैंने कहा था साइन और कॉस में ज़ीरो और नाइन्टी प्रीफर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अल्फा बीटा की वैल्यू अपने मन से पुट करके इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कराना है। सेटिस्फाई करने का मतलब L H S R H के बराबर कर लेना, और जो अल्फा बीटा की वैल्यू यहाँ पे आएगी वही आपको जो पूछा गया वहाँ पे रख देना, आंसर अपने आप आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अल्फा नाइन्टी और बीटा ज़ीरो पे हमारा काम बन रहा है।
ज़ीरो। तो यहाँ पे क्या हो गया, नब्बे दूना अस्सी, अस्सी बट्टे तीन कितना होता है सिक्सटी, तो साइन सिक्सटी कितना होता है रूट थ्री बाई टू, ठीक है। लेकिन हमने फिर ऑप्शन देखा, ऑप्शन में तो हमारा रूट थ्री बाई टू है नहीं, ऑप्शन में तो हमारा दिया गया sine alpha by three, cos alpha by three, cos two alpha by three, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा यहाँ ऑप्शन में भी, क्योंकि हमारा answer root three by two आया है और कब आया है, जबकि मैंने अल्फा को नाइन्टी लिया था, बीटा को ज़ीरो, तो मैं यहाँ पे ऑप्शन में भी अल्फा की वैल्यू रखूँगा और जिस ऑप्शन में रूट थ्री बाई टू आ जाएगा वही हमारा क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अल्फा की वैल्यू मैं 90 रखूँगा तो 90 अपॉन थ्री क्या होगा, साइन थर्टी, साइन थर्टी होता है वन बाई टू, जो कि हमारा सही आंसर नहीं है क्योंकि यहाँ रूट थ्री बाई टू आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे 90 पुट करूँ तो 90 अपॉन थ्री कॉस थर्टी होगा, cos thirty root three by two होता है, इसका मतलब यही हमारा सही आंसर है। इस यहाँ पे भी हमारी चीज़ें सेटिस्फाई नहीं कर रही, ठीक है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही है, सेकेंड ऑप्शन एकदम सही है, ठीक है, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहे हैं। अगले क्वेश्चन में कह रहे हैं sine alpha plus sine beta plus cos gamma is equal to three, और आपसे कह रहा है sine alpha plus beta by two cos beta plus gamma tan beta plus gamma by two का मान क्या होगा, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, सबसे पहले जो गिवन इक्वेशन है उसको हम सेटिस्फाई कराएंगे कुछ ना कुछ वैल्यू रख के। कैसे, यहाँ पे फिर वही काम करना है, अल्फा की वैल्यू 90 रखिए क्योंकि यहाँ थ्री लाना है तो इसका मतलब ये भी वन होना चाहिए, ये भी वन और ये भी वन, ठीक है। तो ये वन कब होता है, अल्फा की वैल्यू 90 पे, ये भी 90 पे, ये 0 पे, ठीक है। इसका मतलब हम समझ गए अल्फा 90 है, बीटा भी 90 और गामा 0 है, ठीक है। तो यहाँ अल्फा बीटा की जगह हम इसमें 90 पुट करूँ तो 90 90 बाई टू, यहाँ पे 90 प्लस ज़ीरो, यहाँ पे 90 प्लस ज़ीरो बाई टू, ठीक है। तो 90 प्लस 90 कितना हो गया, वन एट्टी अपॉन टू क्या होता है, साइन 90, साइन 90 क्या हो गया वन। इसी तरह यहाँ कॉस 90 ज़ीरो, इसी तरह tan 90 upon two tan forty five होगा, टेन फोर्टी फाइव वन। तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ गया, टू आ गया, ठीक है। Alpha plus beta sine alpha sine beta plus cos two alpha plus beta का मान क्या होगा, और ऑप्शन आपको ये दिए गए हैं, ठीक है, sine two alpha sine two beta sine cos two alpha cos two beta, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे वैल्यू पुट करते समय थोड़ी आपको सावधानी रखनी है। क्या सावधानी रखनी है, ठीक है। ऑप्शन में देखिए अल्फा भी और बीटा भी है, ठीक है। तो अब कुछ लोग सोच रहे हैं कि अल्फा की वैल्यू पुट करें कि बीटा की वैल्यू पुट करें, तो बेटा हम वैल्यू उसकी पुट करते हैं जो कि ज़्यादा बार आता है, ठीक है। भाई जैसे आपके घर में कोई ज़्यादा बार आ रहा है, बहुत बार आ रहा है, डेली आ रहा है चाय पीने, तो आप उसको भगाने की कोशिश करेंगे, और जो साल में एक बार आ रहा है उसको क्यों भगाएंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे हम वो वाली वैल्यू पुट करेंगे जो कि ज़्यादा बार, जो ज़्यादा बार रिपीट कर रहा है टर्म। तो आप बताइए यहाँ पे कौन ज़्यादा बार रिपीट कर रहा है, बीटा आ रहा है एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार, बीटा चार बार आ रहा है। अल्फ़ा कितनी बार आ रहा है, एक बार, दो बार और तीन बार, ठीक है। तो अल्फ़ा तीन बार आ रहा है और बीटा चार बार आ रहा है, इसका मतलब हम प्रीफर वैल्यू किसकी पुट करेंगे, बीटा की पुट करेंगे, ठीक है। तो बीटा की वैल्यू आप क्या पुट करिए, मैंने आपको बताया था कॉस और साइन में क्या प्रेफर करते हैं, ज़ीरो या नाइन्टी, ठीक है। तो चलिए बीटा की वैल्यू क्या पुट कर देते हैं, ज़ीरो, ठीक है।
अब बीटा की वैल्यू जब मैंने ज़ीरो पुट की तो यहाँ क्या हो गया, टू साइन स्क्वायर ज़ीरो, यहाँ क्या हो गया four cos alpha plus zero, यहाँ क्या हो गया साइन ज़ीरो, यहाँ क्या हो गया plus cos two alpha plus zero, ठीक है। तो आपको पता है साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है, यहाँ भी साइन ज़ीरो ज़ीरो हो गया, इसका मतलब ये पूरा टर्म ही ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ फाइनली क्या बचा, कॉस टू अल्फा, तो यही हमारा क्या है, आंसर है। क्लियर है, ठीक है। बस आपको वैल्यू पुट करते समय ये सावधानी रखनी है कि पहली बात आपको ज़्यादा बड़ी वैल्यू नहीं पुट करनी है, कॉस साइन है तो ज़ीरो नाइन्टी प्रीफर करना है, ठीक है। कुछ लोग कह रहे हैं अगर यहाँ नाइन्टी पुट कर दे तो काम बन जाएगा, हाँ उससे भी काम बन जाएगा, आप पुट करके देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहली बात आपको ये देखनी है कि वैल्यू ज़्यादा कठिन नहीं पुट करनी, आसान वैल्यूज़ पुट करनी है, ठीक है। दूसरी बात आप देखना है कि आपको उसी चीज़ की वैल्यू पुट करनी जो कि जो कि ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। और कभी-कभी वैल्यू पुट करते समय हम ऑप्शन को भी देखते हैं, ठीक है। कैसे देखते हैं वो अभी मैं आगे चल के बताने जा रहा हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए अगला question, cos square A minus B plus cos square B minus two cos A minus B cos A cos B, इसका मान क्या होगा, ठीक है। अब आप देखिए पहले ऑप्शन देखिए, यहाँ पे ऑप्शन में देखिए सब जगह ए ए दिया गया, cos square A, sine square A, tan square A, cot square A, ठीक है। तो ऑप्शन ही हमको बता दिया कि यहाँ पे हम ए की वैल्यू नहीं पुट करेंगे क्योंकि हमारा ऑप्शन में सारे ऑप्शन किस में, ए में है, ठीक है। तो हम किसकी वैल्यू पुट करेंगे, बी की वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। तो जब हम बी की वैल्यू पुट करेंगे तो हमने बी की वैल्यू क्या पुट कर दी, ज़ीरो पुट कर दी, ठीक है। नाइन्टी भी आप पुट कर सकते हैं, घर में पुट करके देख लीजिएगा, आंसर सेम आएगा, ठीक है। बी की वैल्यू यहाँ ज़ीरो पुट कर दीजिए, क्या हो गया, कॉस स्क्वायर है, यहाँ पे कॉस स्क्वायर ज़ीरो, यहाँ पे two cos A minus zero, यहाँ पे कॉस ए और यहाँ कॉस ज़ीरो, ठीक है। आपको पता है ये कॉस स्क्वायर ए तो है ही है, कॉस स्क्वायर कॉस ज़ीरो का मान क्या होता है वन, तो ये वन ही हो गया, ठीक है। ये माइनस टू कॉस ए और कॉस ए कॉस ज़ीरो वन, तो minus two cos A into cos A क्या हो गया, माइनस टू कॉस स्क्वायर है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, वन माइनस कॉस स्क्वायर है मतलब साइन स्क्वायर ए हो गया, क्लियर है। तो फाइनली हमारा आंसर क्या आ गया, साइन स्क्वायर ए, ठीक है। इसी तरह अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, cos square theta cos square alpha plus theta minus two cos alpha cos theta cos theta plus alpha का मान क्या होगा, ठीक है। अब इसमें भी वही चीज़ है, क्या कि यहाँ पे आप ऑप्शन देखिए, ऑप्शन में सब क्या है, अल्फ़ा है। अगर ऑप्शन में सारे के सारे ऑप्शन अल्फ़ा में है, इसका मतलब हम अल्फ़ा की वैल्यू नहीं पुट करेंगे, किसकी वैल्यू पुट करेंगे, थीटा की। तो थीटा की वैल्यू मैंने क्या पुट कर दी, जीरो पुट कर दी, ठीक है। जब जीरो पुट की तो ये कॉस स्क्वायर जीरो डिग्री हो गई, ये cos square alpha plus zero, ये क्या हो गया minus two cos alpha cos zero, ये cos theta zero plus alpha हो गया, ठीक है। कॉस ज़ीरो क्या होता है वन, ये कॉस स्क्वायर अल्फ़ा, ये minus two cos alpha cos zero one ही होता है, और यहाँ भी कॉस अल्फा, तो cos alpha into cos alpha क्या होगा, कॉस स्क्वायर अल्फ़ा, ठीक है। अब यहाँ one minus cos square alpha बचा, बोले तो साइन स्क्वायर अल्फ़ा, तो इसका मतलब हमारा कौन सा ऑप्शन सही है, फर्स्ट ऑप्शन सही है, ठीक है। इसी तरह अगले क्वेश्चन पे देखिए, अगला क्वेश्चन भी ज़्यादा कठिन नहीं है।
अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में टेन स्क्वायर अल्फ़ा बराबर one plus tan square beta दिया गया है, ठीक है। आपसे कह रहा है root two cos alpha minus cos beta का मान क्या होगा, ऑप्शन इस बार ये दिए गए हैं, ठीक है। अब इसमें आपको समझ नहीं आ रहा है कि अल्फ़ा की वैल्यू पुट करें कि बीटा की वैल्यू पुट करें, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम पुट किसकी वैल्यू पुट करेंगे, बीटा की वैल्यू पुट करेंगे। क्यों बीटा की वैल्यू पुट करेंगे, उसके पीछे रीज़न है, क्योंकि अगर बीटा की वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे सपोज that मान लीजिए मैंने, देखिए पहली बात तो यहाँ 90 पुट नहीं करना है, क्योंकि 90 पुट करेंगे तो टेन नाइन्टी होता है इनफाइनाइट, ठीक है। ज़ीरो ज़ीरो पुट कर सकते हैं। क्यों ज़ीरो पुट कर सकते हैं? अब कुछ लोग कह रहे हैं फोर्टी फाइव आपने क्यों नहीं पुट किया? भाई फोर्टी फाइव भी पुट करने पे आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन हमने अभी अभी आपको कहा था कि क्वेश्चन हमें कठिन साइड में नहीं ले जाना है, ठीक है। आप 45 पुट करो तो यहाँ 112 आएगा और टेन स्क्वायर अल्फ़ा फिर टू होगा, टेन अल्फ़ा की वैल्यू रूट टू आएगी, फिर आपको दुनिया भर का डायग्राम वायग्राम राइट एंगल ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। तो क्यों ना मैं यहाँ पे बीटा को गायब ही कर देता हूँ ना, क्योंकि बीटा को अगर मैं यहाँ गा-, गायब कर दूँगा तो बीटा को गायब करने के बाद यहाँ पे देखिए यहाँ कॉस बीटा में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और बीटा को गायब करने का क्या एक तरीका है क्या कि यहाँ बीटा का वैल्यू क्या पुट कर दीजिए, ज़ीरो। क्या पुट कर दीजिए, ज़ीरो। मैंने कहा था 45 या 135 पुट करना है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है। हमें अगर कोई और वैल्यू पुट करने पे हमारा क्वेश्चन आसान हो रहा है तो हम उसको भी पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ बीटा की वैल्यू मैंने ज़ीरो पुट कर दी, जब ज़ीरो पुट की तो क्या हो गया, tan square alpha plus one plus tan square zero, ठीक है। टेन स्क्वायर ज़ीरो क्या होता है, ज़ीरो ही होता है, tan square alpha one, tan alpha क्या आ गया, प्लस माइनस वन, ठीक है। तो टेन अल्फ़ा बराबर हमने वन ले लिया, तो यहाँ वन बराबर टेन फोर्टी फाइव, ठीक है। तो अल्फ़ा इज इक्वल टू क्या आ गया, फोर्टी फाइव आ गया, ठीक है। तो आपने देखा कि मैंने क्यों बीटा की वैल्यू ज़ीरो ली थी, तो इससे चीज़ें देखिए कितनी आसान हो गई। अब यहीं पे बीटा की वैल्यू आप अगर कुछ और ले लेते, फोर्टी फाइव ले लेते, तो चीज़ें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती, लेकिन आंसर उससे तब भी आता। क्लियर है, ठीक है। तो आपने देखा कि यहाँ पे अल्फ़ा की वैल्यू हमें मिल गई फोर्टी फाइव और बीटा की वैल्यू मिल गई ज़ीरो। तो मैं यहाँ जो हमसे पूछा गया उसमें अल्फ़ा और बीटा की वैल्यू पुट कर दूंगा, ठीक है। जब मैं अल्फ़ा की वैल्यू यहाँ पे पुट करूँगा फोर्टी फाइव तो क्या होगा, root two cos forty five और यहाँ कॉस ज़ीरो होगा, ठीक है। कॉस फोर्टी फाइव क्या होता है, one by root two, root two root two cancel out होगा, वन माइनस वन क्या हो गया, ज़ीरो। तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया, ज़ीरो हो गया, ठीक है। तो आप देख रहे हैं वैल्यू पुट करने से क्वेश्चन कितने आसान हो जा रहे हैं, क्लियर है, ठीक है। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है cos x is equal to two cos y minus one upon two minus cos y, ठीक है, ये आपको दिया गया है, ठीक है। आपसे कह रहा है टेन एक्स वाई टू और कॉट वाई बाई टू का मान क्या होगा, ऑप्शन ये आपको दिए गए हैं, ठीक है। अब इस क्वेश्चन कैसे करेंगे, ठीक है। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि यहाँ पे वाई की वैल्यू ज़ीरो पुट कर दीजिए, ठीक है। मैं सारी वैल्यू आपको चेक करके दिखा रहा हूँ, वैल्यू कैसे मैं सोचता हूँ, ठीक है। कुछ लोग कह रहे हैं यहाँ वाई की वैल्यू ज़ीरो पुट कर दीजिए, भाई वाई की वैल्यू यहाँ ज़ीरो पुट करो तो यहाँ पे भी तो वाई ज़ीरो पुट करना पड़ेगा जो पूछा गया है। जब ज़ीरो पुट करो तो कॉट ज़ीरो हो जाएगा और कॉट ज़ीरो होता है इनफाइनाइट, तो क्या वाई की वैल्यू यहाँ ज़ीरो पुट करना सही बात है? नहीं, ठीक है। कुछ लोग कह रहे हैं थर्टी पुट कर दीजिए, थर्टी पुट कर दीजिए। भाई चलो यहाँ वाई की वैल्यू हम थर्टी पुट कर देंगे, ठीक है, लेकिन आप खुद बताओ यहाँ पे अगर हम वाई की वैल्यू थर्टी पुट कर देंगे, ये बात आपकी सही है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे भी तो वाई की वैल्यू भाई थर्टी पुट करनी पड़ेगी, कहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है, करनी पड़ेगी, और कॉट थर्टी अपॉन देंगे तो फिर वही दिक्कत आ गई कि यहाँ भी तो पैंतालीस पुट करना, पैंतालीस बटे दो होता है साढ़े बाईस, कॉट साढ़े बाईस की वैल्यू पता है क्या, नहीं पता है। कुछ लोग कह रहे हैं नाइन्टी पुट कर दीजिए, नाइन्टी पुट कर सकते हैं, ठीक है, नाइन्टी पुट कर सकते हैं, आप पुट भी करके देखिएगा, ठीक है, लेकिन उससे चीज़ें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यहाँ वाई की वैल्यू क्या पुट करूँगा, सिक्सटी पुट करूँगा, क्या पुट करूँगा, सिक्सटी, ठीक है, क्योंकि सिक्सटी पुट करने से हमारा कैलकुलेशन थोड़ा सा आसान हो जाएगा। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। तो यहाँ y की वैल्यू मैं क्या पुट करूँगा, सिक्सटी पुट करूँगा। तो ज़ीरो, नाइन्टी, थर्टी और फोर्टी फाइव क्यों नहीं पुट किया, ये आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो जब मैंने y के लिए यहाँ सिक्सटी पुट की तो क्या हो गया, कॉस एक्स बराबर two cos sixty minus one upon two minus cos sixty, ठीक है। कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, वन बाई टू, ठीक है। तो कॉस एक्स बराबर two into one by two minus one और two minus one by two यहाँ हो जाएगा, टू से टू कैंसिल आउट होगा तो वन माइनस वन जीरो, तो जीरो बटे समथिंग क्या होता है, जीरो, ठीक है। तो कॉस एक्स क्या आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। तो जब कॉस एक्स जीरो आ गया, बताइए कॉस जीरो कब होता है, कॉस नाइन्टी पे होता है, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, नाइन्टी आ गई, ठीक है। तो आपने देखा कि वाई की वैल्यू सिक्सटी पुट करने पे एक्स की वैल्यू क्या आ गई, नाइन्टी आ गई, ठीक है। तो यहाँ पे अब जो पूछा गया वहाँ पे एक्स की वैल्यू मैं नाइन्टी पुट कर दूंगा, वाई की वैल्यू क्या पुट कर दूंगा, सिक्सटी। जब यहाँ पुट करूँगा तो टेन नाइन्टी अपॉन टू और कॉट सिक्सटी अपॉन टू, तो टेन नाइन्टी अपॉन टू मतलब टेन टेन फोर्टी फाइव, और ये कॉट थर्टी और टेन फोर्टी फाइव होता है वन और कॉट थर्टी होता है वन बाई रूट थ्री। तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ गया, वन बाई रूट थ्री। तो ऐसा नहीं कि आप झटके में कोई भी वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है, आपको वैल्यू भी वैसी पुट करनी जिससे क्वेश्चन आपका क्या हो जाए, आसान हो जाए, कठिन की क्वेश्चन नहीं बनाना है, क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ वाई की वैल्यू क्यों मैंने सिक्सटी पुट की थी भाई, ज़ीरो थर्टी फोर्टी फाइव तो पुट करने का कोई सवाल ही नहीं उठता है, ठीक है, ज़ीरो थर्टी और फोर्टी फाइव पुट करने का कोई सवाल ही नहीं उठता है, तो प्रीफर किसको करूँगा, या तो नाइन्टी या तो सिक्सटी। नाइन्टी आप घर में पुट करके देखिएगा, सिक्सटी मैंने पुट करके आपको दिखा दिया है, क्लियर है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है sine theta is equal to three sine theta plus two alpha, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या किया, हमने कहा था कि जो ज़्यादा बार है, तो यहाँ ज़्यादा बार कौन आ रहा है, थीटा आ रहा है, ठीक है। तो मैंने थीटा की वैल्यू यहाँ क्या पुट कर दी, ज़ीरो, क्योंकि हमने कहा है जो जिससे क्वेश्चन आसान हो जाए, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ ज़ीरो जैसे ही पुट करेंगे वैसे ही साइन गायब हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ साइन ज़ीरो बराबर three sine zero plus two alpha, ठीक है। तो साइन ज़ीरो होता है ज़ीरो और थ्री साइन टू अल्फ़ा बचा, ठीक है। तो यहाँ पे साइन टू अल्फ़ा भी ज़ीरो आ गया और साइन ज़ीरो कब होता है, ज़ीरो डिग्री पे, ठीक है। तो टू अल्फ़ा बराबर ज़ीरो, तो अल्फ़ा भी क्या आ गया, ज़ीरो आ गया, ठीक है। तो हमने देखा कि जब मैंने थीटा को ज़ीरो पुट किया तो अल्फ़ा भी हमारा क्या आ गया, ज़ीरो आ गया। तो जो पूछा गया वहाँ पे भी मैं अल्फ़ा थीटा की वैल्यू ज़ीरो पुट कर दूँ तो क्या होगा, टेन ज़ीरो और प्लस टू टेन ज़ीरो, ठीक है। तो टेन ज़ीरो भी ज़ीरो होता और ये भी ज़ीरो, तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ गया, ज़ीरो। क्लियर है सबको, ठीक है। चलिए यहाँ तक आपको क्लियर हो रहा है, ठीक है। अच्छा, अभी मैंने शुरुआत में आपको थोड़ा सा ट्रिपलेट नंबर के बारे में बताया था। ट्रिपलेट नंबर मैं, मैंने कहा था कि वैल्यू पुट करने में बहुत काम में आते हैं, तो वही मैं अब आपको सिखाने जा रहा हूँ, ठीक है, इस क्वेश्चन के मीडियम से, ठीक है। आइए, क्या कह रहा है, कह रहा है पी बराबर sec theta plus tan theta, आपसे कह रहा है P square minus one upon P square plus one का मान क्या होगा, ठीक है। अब यहाँ पे चाहें तो हम वैल्यू पुट कर सकते हैं, 45 वगैरह पुट कर दीजिए, आंसर आ जाएगा, नो डाउट। लेकिन मैंने कहा कि मैं ट्रिपलेट नंबर से भी क्वेश्चन को करना आपको सिखाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ ट्रिपलेट नंबर में कुछ करना नहीं होता है, बस राइट एंगल ट्रायंगल बनाइए, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल में मैंने सबसे छोटा ट्रिपलेट उठा लिया सब, क्योंकि भाई ज़्यादा बड़ा उठाने का मतलब है कैलकुलेशन बड़ी करना, ठीक है। तो मैंने सबसे छोटा ट्रिपलेट उठा लिया, क्या, तीन चार पाँच, ठीक है। अब आप बताइए, यहाँ कह रहा है कि ये तीन चार पाँच ऐसे ले लिया, ठीक है। यहाँ कह रहा है पी बराबर sec theta plus tan theta. अच्छा बताइए, अगर मैं थीटा लिया हूँ तो सेक थीटा आप निकाल सकते हैं। सेक थीटा क्या होता है, कर्ण बटे आधार, मतलब पाँच बटे चार हो गया। टेन थीटा क्या होता है, राइट एंगल ट्रायंगल से पुट की, वैसे ही हमारा पी की वैल्यू क्या आ गई, टू। अब ये जो पी की वैल्यू टू आई है, इसको मैंने जो पूछा गया वहाँ पे जाके पुट कर दिया, तो क्या हो गया, टू इसका स्क्वायर माइनस वन बटे टू का स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। तो चार माइनस एक होता है तीन, चार प्लस एक होता है पाँच, तीन बटे पाँच आ गया। अब बताइए तीन हमारा क्या है, परपेंडिकुलर है, पाँच क्या है, हाइपरटेनियस है, तो लंब बटे कर्ण क्या होता है, साइन होता है। तो इसका मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ गया, साइन थीटा आ गया। क्लियर है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं ट्रिपलेट नंबर की हेल्प से भी क्वेश्चन करना कितना आसान हो गया है, ठीक है। इसी तरह अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या क्वेश्चन में कह रहा है ए बराबर tan theta minus cot theta, B बराबर sine theta plus cos theta. आपसे कह रहा है बी स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर और ए स्क्वायर प्लस फोर की वैल्यू क्या होगी, आपसे पूछा गया है, ठीक है। आप देखिए इस क्वेश्चन में फिर वही वही चीज़ आ गई जो मैंने आपसे पहले कही थी, क्या कि क्वेश्चन में आपको टेन भी दिया गया, कॉट भी दिया गया, साइन भी दिया गया और कॉस भी दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो वैल्यू पुट करना ज़्यादा सही है वो है 45। 45 इस क्वेश्चन के लिए सबसे सेफ वैल्यू है, ठीक है। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि सर आपको कैसे पता चल जाता है, इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जितना ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा ज़्यादा ये सारी चीज़ें किताबों में आपको नहीं मिलेंगी, ठीक है।
जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप मेरे बताए गए मेथड से प्रैक्टिस करेंगे, बुक से, किसी भी बुक से आप प्रैक्टिस करिए, कहीं से भी क्वेश्चन मेरे सामने लाइए, ठीक है, उतना ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें आपको क्लियर होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने थीटा की वैल्यू क्या पुट कर दी, 45 पुट कर दी। जब मैंने थीटा की वैल्यू यहाँ 45 पुट कर दी तो यहाँ क्या हो गया, ए बराबर tan forty five minus cot forty five, तो टेन फोर्टी फाइव भी वन होता है, कॉट फोर्टी फाइव तो वन माइनस वन, तो ए की वैल्यू क्या आ गई, ज़ीरो, ठीक है। इसे अब बी की वैल्यू भी यहाँ थीटा की वैल्यू 45 पुट कर दी, sine forty five cos forty five, sine forty five होता है वन बाई रूट टू, ये भी वन बाई रूट टू, ठीक है। तो यहाँ क्या हो गया, टू बाई रूट करूँगा, बी का वैल्यू रूट टू पुट करूँगा तो क्या होगा, रूट टू का स्क्वायर टू, तो दो माइनस एक हो गया, ठीक है। और इसी तरह ए की वैल्यू ज़ीरो थी तो दो में से एक गया एक और चार एक कम चार, तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, चार, ठीक है। क्वेश्चन आसान ही था, ठीक है। इसी तरह अगला क्वेश्चन देखिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है A one plus sine A minus cos A, one plus sine A plus cos A, इसका मान क्या होगा, ठीक है। अब यहाँ पे और क्वेश्चन ऑप्शन दिया गया tan A by two, cot A by two, sine A by two और कॉस ए बाई टू, इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन कैसे करेंगे, ठीक है। आइए वही वैल्यू पुटिंग मेथड से ख़त्म करते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं साइन और कॉस है, तो मैंने ए की वैल्यू क्या पुट कर दी, 90, ठीक है। जब 90 पुट किया तो क्या आ गया, one plus sine ninety minus cos ninety, one plus sine ninety plus cos ninety, ठीक है। आपको पता है साइन नाइन्टी वन होता है, कॉस नाइन्टी जीरो, तो one plus one two, one plus one two, two upon two क्या आ गया वन, तो ठीक है। तो हम समझ गए कि इसका आंसर वन आ रहा है, लेकिन ऑप्शन में तो कहीं वन दिख नहीं रहा है, तो ऑप्शन में भी मैं ए की वैल्यू क्या पुट करूँगा, वन पुट करूँगा। तो जिस ऑप्शन में ए की वैल्यू नाइन्टी पुट करूँगा, जिस ऑप्शन में ए की वैल्यू नाइन्टी पुट करने पे वन आ जाएगा, वही हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जब मैंने नाइन्टी पुट कर दिया तो नाइन्टी अपॉइंट टू होता है फोर्टी फाइव, ठीक है, और टेन फोर्टी फाइव होता है वन, चलो आ गया वन, ठीक है। लेकिन अब मैं आगे भी चेक करूँगा भाई, ठीक है। Ninety upon two forty five, cot forty five भी वन, यहाँ ninety upon two forty five, sine forty five one by root two, यहाँ भी sine cos forty five one by, तो आप देख रहे हैं यहाँ वन आ रहा है जबकि यहाँ वन बाई रूट टू, तो ये ऑप्शन तो सीधे सीधे गलत हो गया। अभी ऑप्शन से हमें कोई मतलब नहीं रह गया। लेकिन दिक्कत एक जगह आ रही क्या, कि आप देख रहे हैं ये वाला जो ऑप्शन है, जो ये वाला ऑप्शन है और जो ये वाला ऑप्शन है, दोनों ऑप्शन से क्या आ रहा है, वन वन आ रहा है। तो अब एक ही क्वेश्चन के दो आंसर थोड़ी ना सही हो सकते हैं, ठीक है। अब एक क्वेश्चन के दो बाद हमारे दो ऑप्शन सही हो जाए तो आपको एक और वैल्यू पुट करके देखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि जो बात पहली वैल्यू पे सही बैठ रही है वो बात दूसरी वैल्यू पे भी सही बैठेगी। तो जब मैंने ए की वैल्यू 90 पुट किया था तो हमें दो ऑप्शन सही मिल गए थे, पहला भी और दूसरा भी, यहाँ भी वन आ गया था और यहाँ भी वन, ठीक है। तो इसलिए मैंने ए की वैल्यू एक बार दोबारा भी पुट की, और क्या पुट की, ज़ीरो पुट की, ठीक है। जब मैंने ए की वैल्यू यहाँ ज़ीरो पुट की तो क्या आ गया, one plus sine zero minus cos zero, one plus sine zero plus cos zero, ठीक है। आपको पता है साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है कॉस ज़ीरो वन होता है तो वन माइनस वन बटे वन प्लस वन, तो वन माइनस वन ज़ीरो बटे समथिंग क्या हो गया, ज़ीरो, ठीक है। तो हम समझ गए कि इस बार हमें ऑप्शन में ए की वैल्यू ज़ीरो पुट करनी है और ज़ीरो पुट करने पर ज़ीरो पुट करने पर जहाँ पे ज़ीरो आ जाए वही हमारा आंसर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे वाले दोनों ऑप्शन में पुट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये दोनों तो पहले ही क्या हो गए हैं, गलत हो गए, ठीक है। बस हम यहाँ ऊपर के दोनों ऑप्शन पुट करेंगे। जब यहाँ मैंने ए की वैल्यू पुट की ज़ीरो तो tan zero upon two tan zero और टेन ज़ीरो क्या होता है, ज़ीरो, ठीक है। यहाँ ज़ीरो पुट की तो zero upon two zero, cot zero क्या होता है, इनफाइनाइट। तो आप देख रहे हैं दूसरी बार ए की वैल्यू ज़ीरो पुट करने पे ज़ीरो आ गया, ये क्या आ गया, इनफाइनाइट, जबकि यहाँ क्या आ रहा है, ज़ीरो, ठीक है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही है, फर्स्ट ऑप्शन सही है, ठीक है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि एक बार वैल्यू पुट करने पे आपके दो ऑप्शन सही हो जाते हैं, तो उन दो ऑप्शन को भी एलिमिनेट करने का क्या तरीका होता है कि आप एक बार और वैल्यू पुट कर दो, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे एक वैल्यू एक बार नाइन्टी पुट की और एक बार एक वैल्यू ज़ीरो पुट की, तब जाके मुझे पता चला कि मेरा पहला ऑप्शन क्या है, सही है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है A cosec theta minus sine theta, B बराबर sec theta minus cos theta. आपसे कह रहा है A square B square, A square plus B square plus three की वैल्यू क्या होगी, ऑप्शन जीरो एक दो तीन दिए गए हैं, ठीक है। आप देख रहे हैं यहाँ साइन भी है, सेक भी है, कॉस भी है, कॉसेक भी है, तो यहाँ सबसे ज़्यादा प्रीफर कौन सी वैल्यू पुट करेंगे, मैंने कहा था फोर्टी फाइव होता है root two, sine forty five one by root two, root two into root two दो, दो में से क्या ए बराबर वन बाई रूट टू आ गया, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे बी की वैल्यू भी फोर्टी, यहाँ थीटा की वैल्यू फोर्टी फाइव इसमें पुट करेंगे तो क्या हो गया, sec forty five minus cos forty five, sec forty five root two, cos forty five one by root two, तो यहाँ भी वन बाई रूट टू आ गया, ठीक है। तो हमने देखा थीटा की वैल्यू फोर्टी फाइव पुट करने पे ए भी वन बाई रूट टू आ गया, बी भी वन बाई रूट टू आ गया, ठीक है। तो मैंने यहाँ ए और बी की value one by root two put कर दी जो हमसे पूछा गया। तो वन बाई रूट टू का स्क्वायर वन बाई टू, यहाँ भी वन बाई टू, यहाँ भी वन बाई टू, यहाँ भी वन बाई टू और यहाँ थ्री, ठीक है। तो one by two into one by two, one by four, और यहाँ पे आधा आधा एक होगा, तीन में एक जोड़ा चार, चार से चार कटा, आंसर क्या आ गया वन, ठीक है। क्लियर। तो क्वेश्चन कठिन नहीं होता, बस आपको वैल्यू पुट करना आना चाहिए, ठीक है। इसी तरह अगला क्वेश्चन देखिए। अगले क्वेश्चन में कह रहा है एम बराबर sec theta minus cos theta, N बराबर cosec theta minus sine theta, कह रहा है एम स्क्वायर एन की power two by three, M N square की पावर टू बाई थ्री, इसका मान क्या होगा, ऑप्शन जीरो एक दो तीन दिए गए हैं, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन के में फिर वही काम करेंगे, यहाँ थीटा का वैल्यू क्या पुट कर देंगे फोर्टी फाइव, क्योंकि यहाँ पे चार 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 trignometric function दिए गए, तो सबसे प्रीफर सबसे बेस्ट वैल्यू हमारी क्या है फोर्टी फाइव। तो जब यहाँ मैंने फोर्टी फाइव पुट किया तो एम बराबर क्या आ गया sec forty five minus cos forty five. Sec forty five क्या होता है root two, cos forty five one by root two, ठीक है। तो root two into root two दो, दो में से एक गया one by root two, M की वैल्यू वन बाई रूट टू आ गई। इसी तरह यहाँ पे पुट करेंगे तो cosec forty five minus sine forty five root two minus one by root two, मतलब ठीक है, तो यहाँ एन की वैल्यू भी क्या आ गई, वन बाई रूट टू। हमने देखा एम भी one by root two, N भी वन बाई रूट टू, तो एम बराबर मतलब क्या आ गया, एन आ गया, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमसे पूछा गया वहाँ पे एन जहाँ जहाँ है वहाँ वहाँ आप एम लिख लीजिए, चाहे जहाँ एम है वहाँ एन लिख लीजिए, एन है वहाँ एम लिख लीजिए, ठीक है। तो सारे एन की जगह मैंने एम लिख लिया, तो M square M power two by three M M square गया, M square plus M square two M square, और टू एम की वैल्यू थी कितनी, वन बाई रूट टू, तो यहाँ पे करेंगे तो आंसर क्या आ गया, वन। क्लियर है, ठीक है। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन देखिए। अगले क्वेश्चन में कह रहा है sine x plus cosec x का whole square plus cos x plus sec x के whole square minus tan x plus cot x का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए यहाँ के पे छः के छः trignometric function दिए गए हैं, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा बेस्ट वैल्यू यहाँ पे क्या है, 45 पुट करना है, ठीक है। तो जब मैंने यहाँ 45 पुट किया तो क्या हो गया, sine forty five one by root two, cosec forty five root two, cos forty five root two, sec forty five, sorry cos forty five one by root two, sec forty five root two, इधर इधर हो गए, ठीक है। आप देख लीजिएगा उसे, इतनी बड़ी बात नहीं है, ठीक है। Tan forty five one, cot forty five one, ठीक है। तो यहाँ पे जब एलसीएम लेंगे तो root two into root two, two, दो में एक जोड़ा तीन, तीन बटे रूट टू का होल स्क्वायर आ गया। यहाँ भी root two into root two, two, दो में एक जोड़ा तीन, तीन बटे रूट टू का होल स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ एक में एक जोड़ा दो, ठीक है। तो आप बताइए इसका स्क्वायर करेंगे तो तीन का स्क्वायर नौ, और ये गलत लाइन है इसको ना देखिएगा, ठीक है। तीन का स्क्वायर नौ, दो का रूट टू का स्क्वायर दो, तीन का स्क्वायर नौ, रूट टू का स्क्वायर दो, और दो का स्क्वायर चार, तो नौ बटे दो मतलब साढ़े चार होता है, तो साढ़े चार में साढ़े चार जोड़ेंगे तो नौ आएगा, नौ में चार गया पाँच। तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ गया, पाँच आ गया। क्लियर है, ठीक है। इसी तरह अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी आसानी है, कह रहा है sec theta minus cos theta, cosec theta minus sine theta minus cot theta minus tan theta के होल स्क्वायर का मान क्या होगा, ऑप्शन ये दिए गए, ठीक है। यहाँ पर मैं थीटा को 45 पे पुट करूँगा, जब 45 पुट किया sec 45 root two, cos 45 one by root two, cosec 45 root two, sine 45 one by root two, cot 45 one, tan 45 one, ठीक है। तो root two into root two दो, दो में से एक गया एक, एक बटे रूट टू का स्क्वायर एक बटे दो आएगा, यहाँ भी एक बटे दो, यहाँ जीरो, तो आंसर क्या आ गया एक, ठीक है। कॉट ए का मान में के का मान क्या होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ लोग कह रहे हैं ए की वैल्यू टेन और कॉट है तो ए की वैल्यू फोर्टी फाइव पुट कर दीजिए। भाई आप फोर्टी फाइव यहाँ ज़रा पुट करो, फोर्टी फाइव पुट करो तो यहाँ वन आएगा, one minus one zero, something बटे ज़ीरो हो जाएगा इनफाइनाइट, ठीक है। इसलिए मैं यहाँ पे फोर्टी फाइव नहीं प्रेफर करूँगा, यहाँ किसको प्रेफर करूँगा, वन थर्टी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे टेन वन थर्टी फाइव मैंने रखा, ठीक है।
टेन वन थर्टी फाइव क्या होता है? माइनस वन, ठीक है। जैसे टेन फोर्टी फाइव वन होता है तो टेन वन थर्टी फाइव क्या होगा? माइनस वन, ये मैंने चार्ट में आपको बताया था, ठीक है। तो tan one thirty five minus one और यहाँ भी माइनस वन, तो माइनस माइनस वन प्लस, तो क्या हो गया? टू। इसी तरह cot one thirty five minus one और यहाँ cot one thirty five minus one, तो minus minus plus one one two, ठीक है। यहाँ k plus tan one thirty five minus one और यहाँ भी माइनस वन, ठीक है। तो minus one by two minus one by two minus one हो गया और ये के माइनस टू, ठीक है। तो के बराबर क्या आ गया? वन आ गया। इधर शिफ्ट करेंगे तो के बराबर क्या आ जाएगा? वन आ जाएगा। क्लियर है, ठीक है। इसी तरह के से लास्ट क्वेश्चन आइए देखते हैं वैल्यू पुटिंग के ऊपर, ठीक है। और भी क्वेश्चन होंगे तो आगे की आगे की वीडियोस में मैं करा दूंगा, ठीक है। आज के लिए लेकिन इतना ही है। ये वाला क्वेश्चन भी देख लेते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है cos square theta upon one minus tan theta sine cube theta upon sine theta minus cos theta plus k sine theta plus cos theta में दिया गया, आपसे कह रहा है के का मान क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने वैल्यू पुट कर दी, साइन और कॉस के टर्म ज़्यादा दिख रहे हैं तो मैंने यहाँ ज़ीरो पुट कर दिया, ठीक है। क्योंकि ज़ीरो पुट करने पे कोई भी चीज़ पहली बात इनफाइनाइट की तरफ नहीं जा रही और ज़ीरो पुट करने पे बहुत सारी चीज़ें गायब भी हो जाएंगी, ठीक है। तो जब मैंने यहाँ ज़ीरो पुट कर दिया थीटा की वैल्यू, तो कॉस ज़ीरो क्या होता है? वन, ठीक है। टेन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पे sine zero zero, sine zero zero, cos zero one, ठीक है। K plus sine zero zero cos zero one, ठीक है। तो क्वेश्चन का आंसर क्या आ गया? वन आ गया, ठीक है। उम्मीद है कि आपको ये सारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी, ठीक है। अगर आपको ये सारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो आप लोग इस वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, कमेंट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। लोगों को बताइए कि पढ़ाया जा रहा है, ऑनलाइन क्लास चल रही है, ठीक है। और घर में बैठ के आराम से आप लोग नोट्स भी बनाते रहिए इन वीडियोस से रिलेटेड, ठीक है। और कोई भी दिक्कत आती तो आप हमारे चैनल पे जाके कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। Okay, thank you so much class.